भारत अपने इतिहास के सबसे गंभीर जल संकट का सामना कर रहा है। देश में करीब 60 करोड़ लोग पानी की गंभीर किल्लत का सामना कर रहे हैं। करीब दो लाख लोग स्वच्छ पानी न मिलने के चलते हर साल जान गंवा देते हैं। कुछ दिन पहले नीति आयोग द्वारा जारी एक रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है। देश में कई हिस्से में बढ़ते जल संकट पर PM मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में अपनी चिंता व्यक्त की थी। उनके बाद congress महासचिव priyanka gandhi vadra ने भी ट्वीट कर जल संकट पर चिंता जाहिर की। गौरतलब है कि लोकसभा चुनाव के बाद प्रधानमंत्री narendra modi ने रविवार को पहली बार अपने रेडियो कार्यक्रम मन की बात को संबोधित किया। अपने संबोधन में PM मोदी ने जल संकट पर काफी जोर दिया और देशवासियों से इससे लड़ने के लिए आह्वान किया। PM मोदी ने कहा था कि जल संरक्षण की दिशा में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले व्यक्तियों का, स्वयंसेवी संस्थाओं का और इस क्षेत्र में काम करने वाले हर किसी का उनकी जो जानकारी हो उसे आप जन शक्ति फॉर जल शक्ति के साथ शेयर करें ताकि उनका एक डाटाबेस बनाया जा सके। प्रधानमंत्री narendra modi ने लोगों से अपील की थी कि जिस तरह स्वच्छता को लोगों ने अभियान बनाया, अब वक्त है कि पानी की समस्या को लेकर भी आंदोलन खड़ा किया जाए। प्रधानमंत्री narendra modi ने इसके लिए लोगों से सुझाव भी मांगे हैं। इसी बीच सोमवार को केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत पानी की समस्या को लेकर एक कैंपेन को लॉन्च करेंगे। सरकार की ओर से जल शक्ति अभियान लॉन्च किया जा रहा है ताकि इस विषय को लेकर जागरूकता फैलाई जा सके। आपको बताते चले कि बीते कुछ दिनों में पानी की समस्या को लेकर जो सच्चाई सामने आई है वह खतरनाक है। पीने के लिए पानी की समस्या से जूझना पड़ रहा है और लाखों लोग पीने का पानी टैंकरों से इस्तेमाल कर रहे हैं। न सिर्फ चेन्नई बल्कि देश के अन्य इलाकों में भी पानी की समस्या सामने आ रही है। रिपोर्ट्स की माने तो अगले कुछ साल में देश में 21 शहर ऐसे होंगे जहां पर भूजल लगभग खत्म ही हो जाएगा।